Hello good morning friends, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। तो जैसा कि आपको पता है, आयु सीमा में बदलाव, DSSB आयु सीमा में बदलाव को लेकर हम स्टेप लेने वाले थे। तो पहला स्टेप जो लिया गया है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि इंडिया आने वाला पहला अंग्रेज कौन था। तो साथियों, इसमें जॉन मिंडल हॉल, ठीक है, ये पहले अंग्रेज थे जो इंडिया आए थे, लेकिन ऑफिशियल तौर पे जो मतलब आए थे वो कौन थे? विलियम हॉकिंस। मतलब विलियम हॉकिंस को यहाँ पे करेक्ट माना जाएगा। हालांकि मिंडल हॉल भी आए थे इंडिया में सबसे पहले, लेकिन विलियम, विलियम हॉकिंस को माना जाएगा। तो ये जहांगीर के दरबार में आए थे, तो ये पहले अंग्रेज माने जाएंगे जो इंडिया आए थे। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, वो क्वेश्चन है चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन का अंतिम समय कहां पर बिताया? ये क्वेश्चन है आपके लिए। तो साथियों, अभी हम बात करते हैं DSSB आयु सीमा में बदलाव। जैसा कि आप जानते हैं कि अदर स्टेट्स में जो आयु सीमा है अध्यापक बनने की वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन राजधानी के अंदर एक अध्यापक बनना बहुत मुश्किल हो गया है। और ख़ास तौर पे जैसा आप जानते हैं कि वैकेंसीज निकलने में भी बहुत टाइम लगता है, और अगर कोई टीचिंग कोर्स करता है तो शायद वो अपनी लाइफ में दो या तीन ही चांस देख सकता है। तो साथियों, दिल्ली में जनरल की जो एज लिमिट है पीआरटी के लिए वो थर्टी है, लेकिन अदर स्टेट्स में हम देखें तो फोर्टी, थर्टी फाइव नॉर्मल ये एज लिमिट है। तो इसके रिगार्डिंग हमने अपने जो साथी हैं उनसे इस पर, इस मुद्दे पर बात करी और उनको अवगत कराया कि हमें क्या करना चाहिए नेक्स्ट प्लान, क्योंकि काफ़ी साथियों के हमारे पास कमेंट्स आ रहे हैं और उसके रिगार्डिंग हमने वहाँ पे उनसे डिस्कस किया और कुछ चौंकाने वाले वहाँ से तथ्य सामने आए, निकलकर तथ्य सामने आए कुछ चौंकाने वाले। तो वो क्या थे मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैंने उनसे, उनको बताया कि हमें एज लिमिट के बारे में कुछ करना चाहिए।
तो साथियों, वहाँ से उन्होंने बताया कि एज लिमिट के बारे में पहले भी काफ़ी मतलब जो केजरीवाल जी हैं उनसे भी बात हो चुकी है, क्योंकि हमारे भी कुछ साथी हैं जो एज सीमा में, जो आयु सीमा है उसमें बदलाव चाहते हैं। तो केजरीवाल जी को उन्होंने मतलब लेटर भी लिखा था और एप्लीकेशन भी दी है, लेकिन उन पर अभी तक कोई विचार नहीं किया गया है। उन्होंने मतलब प्रूफ भी दिखाए हैं कि अदर स्टेट्स में ऐसा है तो दिल्ली के अंदर क्यों नहीं है। तो साथियों, इसके बाद अभी जो वैकेंसीज हैं इनमें भी आयु सीमा को लेके केस चला हुआ है और आयु सीमा में बदलाव होता है नहीं होता है वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करेगा उसका। तो साथियों, मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप में से जो आयु सीमा में बदलाव चाहते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं अगर कोई स्टेप भी लिया जाए तो ये नहीं कि अगर कहीं पे मीटिंग हो तो दो बंदे आ रहे हैं निकल के, नहीं। अगर आप रियल में कुछ चाहते हैं तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि कोई भी एक मतलब कोई भी एक आगे आए और अपने साथ कम से कम ज़्यादा नहीं, बहुत सारे लोग अपने साथ लेके आए जो आयु सीमा में बदलाव चाहते हैं। क्योंकि और ये स्टेप, ये काम सिर्फ एक दिन का नहीं है, आपको आना भी पड़ेगा, आपको घूमना भी पड़ेगा, आपको कहीं जाना भी पड़ेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो DSSSB की हालत है आपको पता होगी, क्योंकि कोई भी काम इतना इतनी जल्दी होगा नहीं, तो आपको ये चीज़ चैलेंज करनी पड़ेगी, कोर्ट में भी चैलेंज करना पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ हमारे साथ गलत है, हम आयु सीमा में बदलाव चाहते हैं। और मैं देखो किसी भी चीज़ को पर्सनली लीड नहीं करूँगा, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि ब्लेम भी लगाया जाता है कि वो ऐसे ही कर रहा नहीं। आप में से कोई भी आगे आए, गाइड कर सकते हैं, आप लोगों को बता सकते हैं कहाँ आप जा सकते हैं, <clears throat> इसके बाद आपकी मीटिंग वगैरह करा सकते हैं, तो आप बात कर सकते हैं जो भी साथी बात करना चाहे। तो साथियों ये ही है अभी, और जो डिस्कशन हुआ तो काफ़ी मतलब चीज़ें निकल कर आई कि केजरीवाल जी को भी मतलब नोटिस दिया जा चुका है, उनको एप्लीकेशन दी जा चुकी है कि सर हम आयु सीमा में बदलाव दिया जाए, अदर स्टेट्स में है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि बोलते नहीं है कि आम आदमी आज के टाइम में दुखी है, तो वो चीज़ें हो रही हैं। तो साथियों आप जो भी हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।